अपरिटीय प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अमेरिका में एक सवाल के जवाब में कहा कि उनकी सरकार सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रियास के सिध्धांत पर चलती है और भारत के लोकतंतरिक मुल्यों में कोई भेदवाव नहीं है अमेरिकी राष्टपदी जो बाइटन के साथ बेठक के बाद साइउट प्रेस वारता में पीम मोदी ने कहा लोग तंत्र हमारी रगों में है लोग तंत्र को हम जीते हैं हमारे पूरवज़ों ने सम्विधान के रूप में शब्दों को ढ़ला है What steps are you and your government willing to take to improve the rights of Muslims and other minorities in your country and to uphold free speech? लोग तंत्र हमारी रगों में है लोग तंत्र को हम जीते हैं और हमारे पूरवज़ों ने उसको शब्दों में ढ़ला है सम्विधान के रूप में और हमारी सरकार लोग तंत्र के मुल्भूत मुल्यों को आधार लेकर के बने हुए समिधान के आधार पर चलती है और हमारा समिधान اور हमारी सखरकार और हमने सित्व किया है नेमोक्रिचिक अंड डिलीवर और जब मैं डिलीवर कहता हूं तब कास, क्रीड, रिलीजियन, जेंडर किसी भी भेदभाव को वहाँ जगा नहीं होती है और जब लोगतंत्र की बात करते हैं तब अगर human values नहीं है, humanity नहीं है, human rights नहीं है, फिर तो वो democracy है ही नहीं और इसलिए जब आप democracy कहते हैं, जब democracy को स्विकार करते हैं, और जब हम democracy को लेकर के जीते हैं, तब discrimination का कोई सवाल ही नहीं उड़ता है, और इसलिए भारत सब का साथ, सब का विकास, सब का विश्वास, सब का प्रयास, उन मुलभूत से धानतों को लेकर के, और इसलिए हम च access to all है, जो भी उसके हगदार है, उन सब को मिलते हैं, इसलिए भारत के लोखतांत्रिक मुल्यों में कोई भेदभाव नहीं है, न धर्म के आधार पर, न जाति के आधार पर, न उमर के आधार पर, न भुभाग के आधार पर.